अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ aloo gosht का सालन। जी हाँ, आज मैं आपके साथ में एक बिगिनर्स रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये रेसिपी बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और जल्दी और फटाफट से कम मसालों के साथ बनकर तैयार हो जाती है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कुकर रख लिया है। कुकर में मैं ऐड कर दूँगी तीन बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे खड़े गरम मसाले। तो मैं यहाँ पर तीन टेबलस्पून ऑयल को ऐड कर रही हूँ। इसे गर्म हो जाने देंगे। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक स्टार फूल लिया है मैंने, दो हरी इलायची ली है, एक बड़ी इलायची ली है, चार से पाँच मैंने लिए है काली मिर्च, तीन से चार लौंग ली है और एक तेज़पत्ता लिया है। तो ऑयल जो है वो गर्म हो गया है। अब मैं इसमें खड़े गरम मसाले ऐड कर दूँगी और इसे अच्छे से क्रैकल होने देंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी प्याज। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से हाथ से खोल के प्याज को ऐड कर रही हूँ। इसी तरीके से ऐड करना है, वरना वो प्याज जो है वो सालन में ऊपर तैरने लगती है। तो बस यहाँ पर मैं एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने पतला पतला कट कर लिया था और मैं इसमें ऐड कर दी हूँ तेल के अंदर और बस अब मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। प्याज को थोड़ा डार्क कलर आने तक ही फ्राई करना है, वरना प्याज जो है वो सालन में तैरने लगती है, वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो अभी आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो चुके हैं, प्याज अभी फ्राई होना शुरू हुई है और बस इसी तरीके से हम चलाते हुए इसे फ्राई करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं प्याज जो है वो हमारी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। थोड़ी ज़्यादा ही हमें गोल्डन ब्राउन से थोड़ा ज़्यादा करना है। और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूँगी और इसे हम अच्छे से भूनेंगे ताकि जो अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल रहती है वो निकल जाए और प्याज भी जो है वो अच्छे से अदरक लहसुन में मिक्स हो जाए। तो अभी आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो चुके हैं, मैं अच्छे से अभी इसे भून ही रही हूँ। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक छोटा टमाटर। टमाटर अगर आप चाहे तो डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। और टमाटर को भी मैं अच्छे से भून लूँगी ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी पाउडर मसाले, जिसमें जिसमें हम लेंगे सबसे पहले नमक टेस्ट के हिसाब से लेंगे। एक टीस्पून भर के लिया है धनिया पाउडर, आधा टीस्पून लिया है कश्मीरी लाल मिर्च, आधा टीस्पून लिया है नॉर्मल लाल मिर्च और पाव टीस्पून लिया है हमने हल्दी। ये सारे मसाले इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले जो है वो जले ना। बिल्कुल एक या दो चम्मच पानी डालेंगे हम, ज़्यादा नहीं डालेंगे, वरना जो मसाले हैं वो जल जाएंगे अगर पानी नहीं डालेंगे तो। बस इस पानी को हमें सुखा लेना है ताकि टमाटर और अच्छे से गल जाए, बिल्कुल इसमें मैश हो जाने चाहिए टमाटर। तो अभी आप देख सकते हैं अच्छे से हम इसे पका रहे हैं। इसे भूनते हुए हमें पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं इसका सारा पानी जो है वो सूख चुका है, टमाटर भी है जो एकदम गल चुके हैं इसके अंदर ही, और मसाला देखिए कितने अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। तो बस इसे हम अच्छे से भून रहे हैं और थोड़े देर तक भून लेंगे, दो से तीन मिनट तक के, ताकि और जितना भी थोड़ा बहुत भी पानी है वो भी सारा ड्राई हो जाए। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी मटन। तो यहाँ पर मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम, और अब मैं इसको अच्छे से भूनूंगी ताकि इसकी भी जो स्मेल रहती है वो निकल जाए और बहुत अच्छे से हमारा जो है वो सालन तैयार हो जाए। तो बस इसे हमें अच्छे से भून लेना है। तो तकरीबन हमें इसे दस मिनट तक भूनना रहेगा इस पूरे मसाले के साथ, ताकि इसकी भी जो कच्ची स्मेल रहती है वो निकल जाए। मटन भी बहुत ज़्यादा पानी छोड़ता है, इसीलिए हम इसका पूरा पानी ड्राई करेंगे। पूरा पानी इसका ड्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा कटोरी दही, और दही डालने के बाद भी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये सिंपल रेसिपी है, आप बहुत ही आसानी से इसे बना सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसे चिकन में भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अभी आप देख सकते हैं दही को हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं और इसे ढक कर रख देंगे ताकि दही का पानी जो है वो सूख जाए। तो हम एक प्लेट से इसे ढक देंगे और प्लेट में ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने आधा ग्लास पानी ऐड कर लिया ताकि ये इसके साथ गर्म हो जाए। तो ये देखिए पानी गर्म हो चुका है। तो अब हम देखते हैं, तो ये मसाला भी अच्छे से भुन चुका है, गोश्त ने जो पानी छोड़ा था वो भी पूरा ड्राई हो चुका है। तो बस अब इसे हम गलने के लिए रखने वाले हैं। तो जो हमने प्लेट में पानी गर्म किया हुआ है वो सारा पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो आधा ग्लास पानी इसमें ऐड कर रहे हैं हम, और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं हम इतना हमने पानी इसमें डाला है कि गोश्त पूरा डूब चुका है। बस इसमें हम अभी ऐड कर देंगे गरम मसाला पाउडर। अगर आप चाहे तो गरम मसाला पाउडर डालें, वरना आप इस स्टेज पे कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं, उसका उसका टेस्ट भी ज़्यादा अच्छा लगता है। और एंड में आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। तो आप इसको लिड से कवर कर देंगे और इसकी मैं ले लूँगी पाँच विसल। आपके कुकर में जितनी विसल चाहिए उतनी ले लीजिए, मैं यहाँ पे पाँच विसल लूँगी। और कुकर ठंडा होने के बाद हम इसे खोलेंगे।
तो अभी आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट जो है हमारा गोश्त गल चुका है और इसका जो तरी है कितनी अच्छे से आ चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी आलू। अगर आप चाहे तो आलू ऐड कर दें, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे घर में आलू पसंद किए जाते हैं इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ। आप थोड़ा सा हरा धनिया और पुदीना भी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस अभी हमें आलू को गलाने के लिए छोड़ना है। तो मैं यहाँ पर इसमें ऐड कर दूँगी पानी। तो मैं यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी, बिल्कुल आधा ग्लास से भी पाव ग्लास में पानी इसमें ऐड करूँगी, बस इतना जितनी ग्रेवी चाहिए हमको। और दो विसल इसकी ले लूँगी और बस हमारा सालन बनके रेडी है। तो आप देख सकते हैं कितना खुशबूदार जायकेदार जो है वो गोश्त आलू बनकर रेडी हो चुका है। आप इसे चावल के साथ, रोटी या नान के साथ ज़रूर सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए।